अगर आप भी VMware vSphere admin की पोस्ट पे जॉब करते हैं या रिसेंटली आपने अप्लाई किया है या प्लान कर रहे हैं VMware administrator बनने के लिए, तो आज की ये वीडियो पूरी तरीके से डेडिकेटेड है आपके लिए, क्योंकि इस पर्टिकुलर वीडियो में हमने डे टू डे एक्टिविटी में जो रियल टाइम इश्यूज आते हैं, जो टिकट्स आती हैं, उनके ऊपर डिजाइन की है और कोशिश की है कि आपको प्रॉपर तरीके से सोल्यूशन के साथ इश्यूज को डिस्क्राइब करें ताकि अचानक से आने वाले टिकट के लिए आप प्रिपेयर रहें और आप अपने क्लाइंट को एक अच्छी से अच्छी सर्विस प्रोवाइड कर सकें as a vSphere administrator. तो चलिए शुरू करते हैं। I am Manjeet Rawat, your online instructor, और you are on Teach Me Cloud. तो बेसिकली मूव करते हैं हम अपने स्क्रीन पे और आपको गाइड करते हैं कि वो कौन से कॉमन इश्यूज हैं, कौन सी ऐसी टिकट्स हैं जो आपको vSphere administrator की जॉब करते हुए मोस्टली देखने को मिलती है और प्लस उनके सॉल्यूशन के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए मूव करते हैं अपने स्क्रीन पे। बट उसके पहले अगर आप नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे या फिर हमारी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो please do subscribe Teach Me Cloud YouTube channel, क्योंकि Teach Me Cloud कोशिश करता है आपको hundred percent live practical based video provide करने की। तो अभी आपको एक हेडिंग दिखाई पड़ रही होगी, common issues of VMware vSphere administrator. तो इसमें कुछ हमने five to six different issues को कलेक्ट uh, किया है और उनके सॉल्यूशन को हम आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले इशू से। पहला जो कॉमन इशू है वो है E S X I disconnected from vCenter server or you will not be able to connect to E S X I. ये काफी ज्यादा हद तक देखने को मिलता है रियल एनवायरनमेंट के केस में कि आप अपने E S X I host को कनेक्ट करते हैं एंड अनफॉर्चुनेटली नेक्स्ट टाइम जब आप vCenter on करते हैं तो कहीं ना कहीं वो ग्रेड आउट रहता है, डिस्कनेक्टेड रहता है, या पहली बार आप vCenter establish कर रखे हैं और उसके अंदर E S X I install connect करने की कोशिश कर रहे हैं बट अनफॉर्चुनेटली कुछ ना कुछ एरर आ रहा है और आप उसको कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। ये तो हो गई बात क्वेश्चन की। अब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को रिजॉल्व करने के लिए आपको क्या क्या स्टेप यूज करने चाहिए, क्या क्या कॉमन स्टेप आपको इस्तेमाल करने हैं, वो मैं आपको डिस्क्राइब करता हूं। तो पहला है सॉल्यूशन वन। इश्यूज क्या था आपको पता हो गया कि इशू क्या था। अब हम बात करते हैं सॉल्यूशन के बारे में, ठीक है। तो सॉल्यूशन इसमें यह है, पहले मैं आपको इंफ्रास्ट्रक्चर समझा दूं। फॉर एग्जांपल ये अपने पास E S X I host है, ठीक है, और मल्टीपल E S X I host, क्योंकि रियल एनवायरनमेंट के केस में you know that कि multiple E S X I host हर एक ऑर्गेनाइजेशन के पास रहती है। तो यहाँ पे हमने तीन different E S X I host को डिजाइन कर लिया है और एक vCenter server भी लगा देते हैं। This one is our vCenter server. यहाँ पे हमने vCenter server को स्टैब्लिश कर रखा है एंड एवरीथिंग is okay. इस सोल्यूशन में आपको स्टार्टिंग कहाँ से करनी है, you know that कि इनके बीच में एक स्विच होगा, राइट, जो कि हर एक E S X I host को और आपके vCenter server को जोड़ने का काम करते हैं। पहला आप स्टेप क्या इस्तेमाल करेंगे, आप इसको पिंग करेंगे, जो भी E S X I host की I P address है, ping space I P address और space minus T. Minus T क्या करता है, आपको कंटिन्यू कम्युनिकेशन रिप्लाई कर, जितने भी पैकेट ट्रांसफर हो रहे हैं उनकी डिटेल को कंटिन्यू दिखाता है। आपको थर्टी सेकेंड्स तक वेट करना है, तीस सेकेंड तक आप वेट करेंगे और अगर आपको लगता है कि कहीं पे कोई पैकेट्स फेल हो रहे हैं, मींस रिप्लाई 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 आते समय कहीं बीच में डेस्टिनेशन होस्ट अनरीचेबल या फिर रिक्वेस्ट टाइम आउट आ रहा है, बार बार ये इश्यूज आ रहा है, पांच बार रिप्लाई आया उसके बाद दो बार रिक्वेस्ट टाइम आउट आया, ऐसे करके आपको थर्टी सेकेंड्स तक वेट करने हैं और नंबर ऑफ आर टी ओ जो रिक्वेस्ट टाइम आउट का ऑप्शन आ रहा है, नंबर ऑफ टाइम्स, वो आप नोट करते जाएंगे, उसके बिहाफ पे आप ट्रबल शूटिंग करेंगे अपने नेटवर्क की। क्योंकि जब हम डेटा शेयर करते हैं तो उसमें डेटा हमारे पैकेट्स में जाते हैं। अगर एक दो बारी रिक्वेस्ट टाइम आउट आ भी गया या डेस्टिनेशन होस्ट अनरीचेबल दिखाई भी पड़ गया तो हमारे डेटा पैकेट पे उतना ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ता। बट जब आप सर्विस को कम्युनिकेशन करते हैं, जब आप सर्विस को आपस में जोड़ने का काम करते हैं, तो उसमें अगर एक दो बारी भी रिक्वेस्ट टाइम आउट आ गया तो it means that हमारे नेटवर्क में इशू है, हमें नेटवर्क को फिर से रिजॉल्व करना चाहिए, हमें नेटवर्क की कम्युनिकेशन पे ध्यान रखना है। हम कोऑर्डिनेट करेंगे नेटवर्क टीम से और डिस्कस करेंगे अपने इस इशू को। पहला कॉमन है, परसेंटेज कम है, लेकिन ये चांसेस हो सकते हैं। नंबर दो पर आप क्या करेंगे, जो आप E S X I host जोड़ रहे हैं उस E S X I check E S X I is connected to domain। ठीक है, आपको ये वेरीफाई करना है कि जो आपने E S X I host लगा रखा है वो E S X I host हमारा पूरी तरीके से डोमेन से कनेक्टेड है, डोमेन प्रॉपर तरीके से आपकी E S X I के नेम को रिजॉल्व कर रहा है, आपका कम्युनिकेशन डोमेन के साथ प्रॉपर तरीके से अवेलेबल है। अगर इसमें कोई इशू आता है, आपका जो E S X I host है आप सेपरेट कनेक्ट करके चेक करिए कि आपका E S X I host domain controller जो भी आपने ए डी स्टैब्लिश किया है उस ए डी से जुड़ा है या नहीं जुड़ा है। अगर आपको लगता है कि कनेक्टेड है तो you should reconnect your E S X I host with domain. Third and important solution इसका ये है, check the N T P service. आपको अपने E S X I host की एन टी पी सर्विस को चेक करना है डोमेन के जरिए कि जो आपने डोमेन पे एन टी पी सर्विस को एक्टिवेट कर रखा है वो एन टी पी सर्विस आपकी काम कर रही है नहीं। तीसरे नंबर पे हमने देखा है कि एन टी पी सर्विस को आपको कॉन्फ़िगर करना है, चेक करना है कि जो टाइमिंग है आपके domain controller plus vCenter plus E S X I तीनों का मैच करना चाहिए और ये मैच तभी करेगा जब आपकी एन टी पी सर्विस proper तरीके से काम कर रही है। तो ये तीन पॉइंट आपको ध्यान में रखना है डोमेन के सॉरी ई एस एक्स आई को vCenter server के साथ ज्वाइन करने के समय आप ये तीनों पॉइंट पे चेक करेंगे एंड चेक करने के बाद हंड्रेड परसेंट आपकी जो इश्यूज हैं वो आपका रिजॉल्व हो जाएगा। उम्मीद है कि आपको ये सोल्यूशन समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं because we have a seven different types of issues और हमें हर एक इश्यूज पे ध्यान रखना है। दूसरा कॉमन सा इशू है, चांसेस कम मिलते हैं आपको रियल टाइम में देखने को, P S O D on E S X I host, ठीक है। दूसरा जो सोल्यूशन है वो है कि अगर आपके E S X I host पे पीएसओडी आ रहा है, ठीक है, सॉल्यूशन ऑफ पीएसओडी, तो पीएसओडी क्या होता है? Purple screen of death. अगर आप ई एस एक्स आई के अलावा विंडोज मशीन की बात करें, विंडोज सेवन, एट, टेन जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम आप यूज कर रहे हैं, तो आपने देखा होगा कि आपके विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम पे जो इशू आता है वो बीएसओडी आता है, means blue screen of death आता है। लेकिन अगर आप ई एस एक्स आई होस्ट की बात करेंगे तो यहाँ पे पर्पल स्क्रीन ऑफ डेथ आती है। तो मैं इसका बहुत ही कॉमन सा सोल्यूशन है। सोल्यूशन ये है कि अगर आपको पीएसओडी आ रहा है, ठीक है, तो इस केस में सबसे पहले आप क्या करेंगे, चेक the RAM, क्योंकि नब्बे परसेंट जो इशू आता है वो रैम की वजह से आता है। मींस रैम जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट से कम आपने रैम रखी है तो हंड्रेड परसेंट आपको पीएसओडी का एरर आएगा। बट आप बोलेंगे कि हमने ई एस एक्स आई हमारा रन कर रहा था, बट अनफॉर्चुनेटली अभी दो दिन से पीएसओडी आना स्टार्ट हुआ, तो कहीं ना कहीं आपको अपने ई एस एक्स आई होस्ट को चेक करना है बायोस के थ्रू कि आपके पास कितनी रैम अवेलेबल है। ई एस एक्स आई के अंदर पीएसओडी का जो सोल्यूशन है वो पूरी तरीके से रैम के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपके पास रैम कम है ई एस एक्स आई होस्ट के अंदर तो check the RAM and if possible change it. आप अपने रैम को चेक करेंगे, अगर पॉसिबल हो, अगर लगता है कि एक आधी रैम आपकी डैमेज हो चुकी है, काम नहीं कर रही है अपने उस स्लॉट में, तो you must need to change the RAM. Number third पे आ जाते हैं, won't start or stop virtual machine. कभी कभी क्या होता है कि आप वर्चुअल मशीन को स्टार्ट या स्टॉप नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, वॉन्ट स्टार्ट स्टॉप वीएम, ठीक है, ये अपने पास इशू है और हम इस पे बात करने वाले हैं इसके सॉल्यूशन के बारे में। कभी भी अगर आप ई एस एक्स आई होस्ट के अंदर जो वर्चुअल मशीन रन कर रही है we centre server के जरिए आप स्टॉप कर रहे हैं या उसको या स्टार्ट कर रहे हैं, बट अनफॉर्चुनेटली इसमें से कोई भी सर्विस उसके ऊपर इंपैक्ट नहीं कर रहे, तो इसका मेन जो रीजन होता है, for example this is our E S X I host और इस ई एस एक्स आई होस्ट पे हमने एक वर्चुअल मशीन स्टैब्लिश कर रखा है, ठीक है, this is our virtual machine which is running on our E S X I. अब अगर आप इसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है, स्टॉप करते हैं या फिर स्टार्ट करते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली ना ही वो मशीन स्टार्ट हो रही है ना ही स्टॉप हो रही है, तो it means that जो इशू है आपको सबसे पहले अपने ई एस एक्स आई के कॉन्फ़िगरेशन को चेक करना है। Check E S X I host configuration and check available C P U and RAM. आपको ये वेरीफाई करना है कि आपके उस E S X I host का जो C P U usage और रैम यूसेज है वो कितने परसेंटेज तक जा रहा है। If it is more than ninety percent, अगर ये नाइन्टी परसेंट से ज्यादा है तो you must need to check और आप अपनी कुछ वर्चुअल मशीन को एक ई एस एक्स आई होस्ट से दूसरे ई एस एक्स आई में ट्रांसफर करेंगे। मल्टीपल वीएम्स हैं आपके पास और आप जब वर्चुअल मशीन को टर्न ऑन कर रहे हैं बट अनफॉर्चुनेटली वो ना स्टार्ट हो रही है ना स्टॉप हो रही, तो आप इनमें से कुछ वर्चुअल मशीन को क्या करेंगे, माइग्रेट कर देंगे। माइग्रेट करने का बेनिफिट ये है कि जो सी पी यू कंजप्शन है, रैम कंजप्शन है, वो आपका कम हो जाएगा और आपकी वर्चुअल मशीन्स जो अवेलेबल जो टर्न ऑन कर रहे हैं वो आसानी से टर्न ऑन हो जाएगी। नेक्स्ट, ये पहला सोल्यूशन हुआ। दूसरे सोल्यूशन की बात करें तो चेक the storage. आपको अपने स्टोरेज को चेक करना है, डेटा सेंटर को चेक करना है, डेटा स्टोर को चेक करना है। अगर आपके डेटा स्टोर में जो भी आप डेटा स्टोर इस्तेमाल कर रहे हैं, it may be share storage, it may be local storage, जो भी डेटा स्टोर आपने इस्तेमाल किया है वर्चुअल मशीन को क्रिएट करने के लिए, आप उसमें अवेलेबल स्पेस चेक करेंगे। अगर अवेलेबल स्पेस नहीं है इनफ तब भी ये इश्यूज आते हैं। दो पॉइंट हो गए जो आप अपने रियल एनवायरनमेंट में इस्तेमाल करेंगे। तीसरा नंबर आपको वेरीफाई करना है, चेक the VMs file. ठीक है, आपको अपनी वर्चुअल मशीन्स की फाइल चेक करनी है और वीएम फाइल के अंदर जो डॉट वीएमएक्स फाइल है और जो डॉट वीएमडीके फाइल है, ठीक है, वीएमएक्स और वीएमडीके फाइल, इनको आपको वेरीफाई करना है। अगर इनमें कोई इशू है, कमांड लाइन इंटरफेस के थ्रू आप टेस्ट करेंगे, अगर इनमें कोई इशू है तो we just need to replace the V M X file, means एक ई एस एक्स आई से, एक स्टोरेज से दूसरे स्टोरेज में आप अपने ई एस एक्स आई को मूव करेंगे, ओनली the file. ये हो गया तीसरा सोल्यूशन। नेक्स्ट मूव करते हैं अपने पास चौथे पे। उम्मीद है आपको सभी ये पॉइंट समझ में आ गए होंगे और हम कोशिश करेंगे इनका सबका प्रैक्टिकल भी आपको दें, क्योंकि VMware के ऊपर अगर हम कंटेंट की बात करें तो आपके पास इनफ डॉक्यूमेंट है और इनफ वीडियोस हैं, और डेफिनेटली अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारी जो प्लेलिस्ट है VMware की वो हंड्रेड परसेंट सूटेबल है। आप कोई सी भी इंटरव्यू को L one, L two, L three तीनों तरीके के इंटरव्यू को क्रैक कर सकते हैं। इतने जो जो भी वीडियोस हैं, बट आपको थोड़ा सा उसमें ध्यान देना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। तीसरा नंबर पे आता है अनेबल टू टेक स्नैपशॉट। तीसरे नंबर पे है unable to take snapshot. Snapshot error बोल सकते हैं या फिर आप स्नैपशॉट नहीं कॉन्फ़िगर कर पा रहे हैं।
ठीक है, जब भी आप वर्चुअल मशीन का स्नैपशॉट लेते हैं तो वो फेल्ड हो जा रहा है, मींस इश्यूज आ रहे हैं। तो इस प्रॉब्लम से सोल्यूशन, इस प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो आप मान लीजिए ये E S X I host है, यहाँ पे अपने पास वर्चुअल मशीन है। वर्चुअल मशीन डेफिनेटली किसी ना किसी डेटा स्टोरेज से एडेड है। जब भी आप वर्चुअल मशीन के ऊपर राइट क्लिक करते हैं ना, और राइट क्लिक करने के बाद जब आप स्नैपशॉट पे जाते हैं और स्नैपशॉट पे क्लिक करते हैं, टेक स्नैपशॉट पे क्लिक करते हैं, तो आपको एरर दिखाई पड़ता है। ठीक है, कई रीजन हो सकते हैं इसके, मैं आपको गाइड करता हूँ कॉमन रीजन जो हो सकते हैं जो आप सोल्यूशन करेंगे। पहला, चेक अवेलेबल स्पेस। ठीक है, जो भी आपका डेटा स्टोर है जहां पे आपकी वर्चुअल मशीन रन कर रही है, आपको वेरीफाई करना है कि उसमें स्पेस कितना अवेलेबल है। अगर इनफ स्पेस नहीं है तो आप स्टोरेज की डिमांड करिए कि हमारे पास डेटा स्टोरेज में स्पेस कम है, that's why I am unable to take the snapshot. आप अपने स्टोरेज टीम को बताइए कि आपको उसी में थोड़ा सा स्पेस बढ़ा के दें, ये कॉमन हो गया। दूसरा, अगर स्पेस भी इनफ है फिर भी बार बार एरर आ रहा है, तो जो सबसे यूनिक रीजन है ना, जो मोस्ट कॉमन रीजन है कि आपकी वर्चुअल मशीन आर डी एम से कनेक्टेड है। अगर वर्चुअल मशीन में आर डी एम डिस्क आपने लगा रखा है, ठीक है, अगर वर्चुअल मशीन में आपने आर डी एम डिस्क लगा रखा है तो आप स्नैपशॉट नहीं कॉन्फ़िगर कर पाएंगे। हर बार आप जितनी भी बार स्नैपशॉट क्रिएट करेंगे उसमें एरर आएगा। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गई होगी आर डी एम की का कॉन्सेप्ट। मल्टीपल वीडियोस अवेलेबल है हमारी प्लेलिस्ट में, आप चेक कर सकते हैं। तीसरा नंबर, चांसेस कम है बट आपको एक बार वेरीफाई करना पड़ेगा कि जो वर्चुअल मशीन आप स्नैपशॉट के लिए प्रोसीड कर रहे हैं ना, आप उस पर VMware टूल्स इंस्टॉल कर रखा है या नहीं। ठीक है, so you must need to install the VMware tools. अगर आप E S X I sorry virtual machine में डेटाबेसेस इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई भी S Q L, Oracle, MySQL, और उस वर्चुअल मशीन का स्नैपशॉट क्रिएट करना चाहते हैं, तो चांसेस ये रहता है कि आपके उस वीएम के ऊपर VMware टूल इंस्टॉल हो, तभी आप स्नैपशॉट कॉन्फ़िगर कर पाएंगे। तो ये तीन कॉमन इश्यूज है जो आपको चेक करने हैं स्नैपशॉट एरर के केस में। इसी के साथ साथ आगे बढ़ते हैं, अगला जो अपने पास इशू है वो है परफॉर्मेंस इशू। ठीक है, तो वर्चुअल मशीन परफॉर्मेंस ये पांचवा नंबर सोल्यूशन है, जो पांचवा इशू है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। सोल्यूशन नंबर फाइव, ठीक है, और इसमें क्या है कि आपकी जो ई एस एक्स आई हो है, होस्ट है, ई एस एक्स आई पे जो वर्चुअल मशीन रन कर रही है, उस वर्चुअल मशीन की जो performance, in the sense I am talking about कि स्पीड का जो इशू है या अबनॉर्मल वर्चुअल मशीन आपकी बिहेव कर रही है, तो उसके कई सारे रीजन हो सकते हैं। पहला, आपका अपने ई एस एक्स आई का कॉन्फ़िगरेशन चेक करेंगे।
ठीक है, प्लस रैम कितना आपने लगा रखा है, सी पी यू आपने कितना इसका कंजप्शन है वो आप वेरीफाई करेंगे, C P U and RAM usage. अगर आपके E S X I host का सी पी यू यूसेज और रैम यूसेज नब्बे परसेंट प्लस जा रहा है तो it means that आपकी जो ई एस एक्स आई है वो वर्चुअल मशीन को प्रॉपर तरीके से स्टोरेज या कॉन्फ़िगरेशन प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है। ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट, आप अपने वीएम की जो सी ड्राइव है, वीएम ऑपरेटिंग सिस्टम ड्राइव, यानी ज्यादातर कॉमन सी ड्राइव ही जाएगा, आप ये चेक करेंगे कि number of G B means जो फ्री स्पेस है आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में वो कितना है। अगर आपके पास तीन से चार जीबी का स्पेस बचा है ऑपरेटिंग सिस्टम की ड्राइव में जो वर्चुअल मशीन है, तो definitely it will impact to the virtual machine performance. आपको वो सी ड्राइव क्लीन करना है, टेम्परेरी फाइल डिलीट करिए, डेस्कटॉप से डेटा को डिलीट करिए, रिसाइकल बिन, डाउनलोड लोकेशन से, हर जगह से आपको कहीं ना कहीं जो अनयूज्ड डेटा है उस अनयूज्ड डेटा को डिलीट करिए ताकि सी ड्राइव में आप स्पेस इंक्रीज कर सकें। ठीक है, तीसरे नंबर पे आप चेक कर सकते हैं परफॉर्मेंस इश्यूज के लिए आप टास्क मैनेजर ओपन करेंगे। टास्क मैनेजर में ओपन करने के बाद RAM and C P U usage check करेंगे कि कौन सा वो एप्लीकेशन है जो सबसे ज्यादा रैम या सी पी यू को कंज्यूम कर रहा है, एंड अकॉर्डिंग टू that आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करना है। तो ये हो गई कॉमन से इश्यूज और उनकी ट्रबल शूटिंग। उम्मीद है कि आपको हर एक स्टेप प्रॉपर तरीके से समझ में आ गया होगा। कहीं पे कोई डाउट लगता है, कहीं पे कोई क्वेश्चन आता है तो प्लीज आप कमेंट में ड्रॉप करिए, डेफिनेटली हम कोशिश करेंगे आपकी हेल्प करने की। तो एज it is हम और भी कोशिश कर रहे हैं कि आपको और ट्रबल शूटिंग के रियल टाइम वीडियो प्रोवाइड करें। We centre server और ई एस एक्स आई को इंस्टॉल करके लाइव दिखाएंगे ताकि आप आसानी से अपने डे टू डे एक्टिविटी के टिकट्स को रिजॉल्व कर सकें। That's it guys, आप अपना फीडबैक जरूर कमेंट में शेयर करिए और हम कोशिश करेंगे कि आपको यूनिक और ट्रबल शूटिंग से रिलेटेड कंटेंट प्रोवाइड करते रहें। That's it guys, thank you so much and please do subscribe your own Teach Me Cloud YouTube channel. Take care and bye bye.